तो इस वीडियो में crude oil का एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में crude oil में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो लगभग लगभग 360 पॉइंट की ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल चुका है। रही बात काफ़ी दिन से देखोगे तो आपको crude oil में गिरावट नजर आ रहा था, पाँच छः ट्रेडिंग सेशन हो गए, एक करेक्शन देखने को मिल रहा था एक रैली देने के बाद, और वो करेक्शन अभी हो चुका है और बिल्कुल अभी ये मार्केट अभी स्टेबल हो चुका है। तो आने वाले दिनों में crude oil अगेन अपसाइड कितना जा सकता है और जो सेल साइड बैठे हुए हैं उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है, वो कहाँ पे एवरेज कर सकते हैं, फ्रेश बाइंग कहाँ पे कर सकते हैं, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस ऊपर बताने की कोशिश करूंगा। रही बात सबसे पहले यहाँ पे एमसीएक्स का एनालिसिस करके बताने वाला हूँ, उसके बाद डॉलर्स का भी एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। रही बात फर्स्ट टाइम विजिट करें कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करेंगे अभी 7260 के आसपास अभी लाइव क्लोजिंग देखने को मिल चुका है। तो यहाँ से मैं बॉटम से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, उसके बेस के ऊपर देखने को मिलेगा कि ये ट्रेंड लाइन को कितना रिस्पेक्ट करते हुए मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। बात करेंगे यहाँ से आपको पता चलेगा कि लगभग लगभग ये 5500 के आसपास ट्रेड हो रहा था और वहाँ से देखोगे तो यह नॉनस्टॉप रैली आपको लगभग लगभग 7800 तक देखने को मिल चुका है। बात करेंगे परसेंटेज वाइज, तो परसेंटेज वाइज देखोगे तो इतने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न बना के दिया और 40% के नॉनस्टॉप रैली आपको देखने को मिल चुका है। और 40% के रैली के बाद जो करेक्शन देखने को मिला वो ऑलमोस्ट यहाँ पे 15% के आसपास करेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अभी बात करेंगे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की, तो देख सकते हो इस लेवल के आसपास जब भी crude oil आ चुका है 5600 के आसपास तो आपको बाइंग ही देखने को मिल चुका है। और ये जो लेवल्स निकल के आ रहे हैं आप यहाँ पे देख सकते हो कितनी बार crude oil ने इस लेवल को टच किया लेकिन इसके नीचे सस्टेन्ड नहीं किया। तो यहाँ पे देख लीजिए एक बार, उसके बाद ये दो, उसके बाद ये तीन, उसके बाद ये चार, उसके बाद ये पाँच और ये छठवीं बार। तो 6 टाइम यहाँ पे टच करने के बाद इसने अभी ये 7800 के आसपास इसने हाइक कर चुका है। बात करेंगे यहाँ पे जो 5600 का लेवल्स के बाद जो रैली चली वो ऑलमोस्ट 40% के आसपास रैली चली है। अभी बात करेंगे सपोर्ट के बाद रेजिस्टेंस की, तो रेजिस्टेंस का आपको पता चलेगा जब भी ये 6700 के रेंज में आया, 6800 से लेके 6700 के रेंज में, तो बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे सेलिंग देखने को मिला। और जब इसने ब्रेकआउट किया तो उसके बाद इसने रैली भी ज़बरदस्त दिया। तो ये जो लेवल्स निकल के आ रहा है वो 6800 के आसपास देख लीजिए, यहाँ पे एक बार, यहाँ पे एक बार, दो, तीन, उसके बाद चार, उसके बाद पाँच और ये छठवीं बार। तो 6 टाइम ऐसे हुआ जहाँ पे इसने 6800 के आसपास गया लेकिन इसने ब्रेकआउट नहीं किया। और जब इसने ब्रेकआउट किया तो कम से कम 1000 पॉइंट की रैली आपको अपसाइड में देखने को मिल चुकी है। तो जो 6800 का जो लेवल्स है one of the strong support का काम करेगा और आने वाले दिनों में जो अपसाइड के टारगेट मिलेंगे वो कहाँ तक मिलेंगे, तो अभी देख लीजिए लेटेस्ट जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो 7200 के आसपास निकल के आ रहा है और लेटेस्ट सपोर्ट की बात करूंगा तो आठ सौ के आसपास निकल के आ रहा है। तो ये 400 पॉइंट का जो दायरा है लगभग लगभग पूरे हफ्ते भर में इसी रेंज के अंदर आपको ट्रेड करते हुए देखने को मिला। कई एक सेलिंग प्रेशर पर देखने को मिला और आपको बाइंग साइड भी देखने को मिल चुका है। तो नेक्स्ट वीक में क्या करना चाहिए, तो नेक्स्ट वीक में मेरे हिसाब से थोड़ा सा मैं टाइम फ्रेम कम कर देता हूँ। यहाँ पे मैं लगा देता हूँ दो घंटे का कैंडल, उससे एक आइडिया आ जाएगा कि यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे दिख रहे हैं। तो देखो यहाँ पे देखोगे तो आपको पता चलेगा कि सात हज़ार सौ का बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट निकल के आ रहा है। मेरे हिसाब से सेवन वन डबल जीरो, ध्यान में रखना सेवन वन डबल जीरो के रेंज में दोबारा मिलता है, मिलेगा नहीं मिलेगा किसी को नहीं पता, क्योंकि मार्केट अभी सेवन टू सेवन टू के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो हो सके वो ब्रेकआउट करके अगेन सात हज़ार पाँच सौ के लेवल्स के पास चला जाए। तो देखो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, या आपके पास डबल लॉट में ट्रेड लेना चाहते हो तो आप अभी सी एम पी रेट से बाय करके चलिए। C M P rate seven zero seven two seven zero के आसपास अभी क्लोजिंग देखने को मिला है। तो मंडे के ट्रेडिंग सेशन में कैसे ओपनिंग होगा वो तो मंडे को ही पता चलेगा, लेकिन जो सेवन टू सेवन जीरो के आसपास ओपन भी हो जाता है तो बिल्कुल एक बाइंग बनता है। नेक्स्ट बाइंग सेवन वन डबल जीरो के आसपास बनता है। तो लगभग लगभग एक सौ पचास से लेके एक सौ सत्तर पॉइंट के डाउन साइड में एक अगेन बाइंग करना है। दो बाइंग होने के बाद जो शॉर्ट टर्म में टारगेट रहेंगे वो सात हज़ार छः सौ के टारगेट के साथ यहाँ पे पोजीशन होल्ड कर सकते हो। तो कम से कम तीन सौ पॉइंट की रैली आपको अप साइड यहाँ पे Crude oil में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे किसी की बाई की पोजीशन है और वो अच्छा खासा प्रॉफिट में है तो सेवन वन डबल जीरो का क्या लगा दीजिए, ट्रेल स्टॉप लॉस लगा दीजिए और बाई को कंटिन्यू करिए with the target of seven five double zero, क्योंकि किसी ने बॉटम से बाइंग की होगी तो वो जल्दी प्रॉफिट करके निकल सकते हो। तो सेवन फाइव डबल जीरो का जिसके पास ऑलरेडी बाइंग है उनके लिए टारगेट रहेगा, और जो फ्रेश बाय करना चाहते हैं वो सेवन सिक्स डबल जीरो के टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड कर सकते हैं। बात करेंगे स्टॉप लॉस की, तो सेवन वन डबल जीरो का जिसके पास ऑलरेडी होल्डिंग है वो स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए यहाँ पे बाई के पोजीशन होल्ड कर सकते हो। तो क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन नहीं बना सकते क्या? तो देखो यहाँ से देखोगे तो बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट अभी बन चुका है, तो थोड़ा बहुत करेक्शन आएगा, वो आपके लिए क्या बनेगा, बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगा। तो इस लेवल पे आपकी फ्रेश सेल की सलाह बिल्कुल नहीं है। लेकिन हाँ, जिसके पास ऑलरेडी सेल की पोजीशन है उसके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है कि आपको सेवन सिक्स डबल जीरो जाता है तो वहाँ पे एक पोजीशन ऐड कर सकते हो, और ऐड नहीं करना चाहते, आपके पास एम टू एम मार्जिन बहुत ही कम है, तो आप क्या कर लीजिए, डॉलर में बाय की पोजीशन बना सकते हो। तो डॉलर में ट्रेड करने के लिए one of the best broker है ऑक्टापेक्स, मैं लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आप यहाँ पे TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पे भी लिंक्स मैं प्रोवाइड करता हूँ, तो वो भी आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि डॉलर में ओनली एक हज़ार रुपये से आप Crude oil ट्रेडिंग कर सकते हो। उससे क्या करना है, उस यहाँ पे आप सेल साइड बैठे होंगे तो वहाँ पे आपको बाय की पोजीशन हैच करनी है और वहाँ पे बाय की पोजीशन आपको करना है। उससे क्या होगा, वहाँ पे आपको बहुत कम मार्जिन लगेगा, स्मॉल क्वांटिटी में ट्रेड लेना है तो बाई साइड की पोजीशन पे प्रॉफिट बुकिंग करते अपने पोजीशन को आपको थोड़ा सा मैनेज करना है। तो इस तरीके से अपने पोजीशन को क्या कर सकते हो, हैच कर सकते हो, तो आप थोड़ा सा लॉस से बच सकते हो। तो इस तरीके को फॉलो करना है। और नेक्स्ट है सेवन सिक्स डबल जीरो तक जाएगा तो वहाँ पे एक लॉट जरूर ऐड कर लीजिए। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में Crude oil में। बात करेंगे अभी यहाँ पे डॉलर इंडेक्स में। तो डॉलर इंडेक्स में देखोगे तो बहुत ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल चुका है। यहाँ पे जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो 87 डॉलर के आसपास निकल के आ रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे 86 का पकड़ लेता हूँ, थोड़ा सा ये 86 का एक रेंज निकल के आ रहा है, ये निकल के आ रहा है सपोर्ट का लेवल्स। तो हो सके आपको मंडे के ट्रेडिंग सेशन में या दो तीन ट्रेडिंग सेशन में 86 के रेंज में crude oil W T I crude oil आपको मिलता है तो बिल्कुल अगेन फ्रेश बाई की पोजीशन बना सकते हो। और आने वाले दिनों में जो साइड शॉर्ट टर्म के टारगेट रहेंगे वो 92 डॉलर के रहेंगे। जो ऑलरेडी बाई की पोजीशन बने हैं वो 86 के नीचे ट्रेल स्टॉप लॉस करते चलिए, 92 के टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड करिए। फ्रेश सेल की सलाह बिल्कुल नहीं है, इस लेवल पे सेल नहीं बनता है। जो भी अंदर डिप के अंदर करेक्शन आएगा वो आपके लिए क्या बनेगा, बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगा। तो कंप्लीट जानकारी मैंने Crude oil के ऊपर बताने की कोशिश किया। जब तक ये 82 के नीचे सस्टेन नहीं करता तब तक ये डाउन ट्रेंड नहीं है। बात करूंगा डाउन ट्रेंड की, क्योंकि बहुत से लोग ट्रेंड को एनालिसिस करके भी ट्रेडिंग करते हैं। तो 82 का रेंज बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे एक बार टच किया फिर ऊपर, यहाँ पे दो बार टच किया फिर ऊपर गया। तो 82 का range one of the strong यहाँ से आने वाले दिनों में सपोर्ट का काम करेगा। तो कंप्लीट जानकारी मैंने Crude oil के डॉलर के साथ एमसीएक्स के ऊपर बताने की कोशिश किया। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की। डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करिए। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।